वेल्कम स्टुडेंट्स प्लस्टू क्लाश में आपका स्वागत है मैसेल्फ चमलाल ठाकूर लेक्ट्टर इन केमिस्ट्री गॉवर्मेंट सीनियर स्केंडी स्कूल पांगना डिस्टिक मंडी स्टुडेंट्स हमारा आज का टॉपिक है यूनिट 11 अफ 10 प्लस 2 क्लास अन दा टाइटल इस अलकोहल्स फिनोल्स अड इथर्स स्टुडेंट्स इसमें हमारे इस लेक्ट्टर के टॉपिक्स रहेंगे दा टॉपिक्टर के लुपिक्टर अज़ प्रॉपिक्टर अप्री ग्रीयर स्टुडेंट्स अफ स्टूपिक्ट्टर में शाओआज का टॉपिक्स प्रॉपिक्स ठीड़ आपने ऐसा चिंद हैंट्ड कई बार देखा होगा रोड के किनारे या फिर शॉपश पे से लो टू इल्कोहल यह ऐल्कोहल होते क्या है इसके बारे में हम जानेंगे हमारी लैब में भी होता है इस तरह से बोटल्स के उपर इथेनो लिखा हुआ है तो यह भी ऑल्कोहल है तो इस दोनों say no to alcohol जो drinking purpose के लिए होता है वो इथेनोल होता है इथाइल alcohol C2H5OH और इस तरह का आपने देखा होगा ये फर्स शाफ करने के काम आता है ट्वालेट सीट्स को साफ करने के काम आता है तो इसका नाम फिनोल है और इसका structure ये है benzen ring सारा पढ़ेंगे हम और इसके उपर OH group लगा हुआ होता है तो हमारा जो basic है वो ये चीज है कि हम इस में ये चीज पढ़ेंगे जहां पे ये OH group लगा हुआ होगा जैसे यहां पे भी OH group लगा हुआ है C2H5 इसके साथ यहां पे हमारे पास Benzene Ring है दूसरी तरफ और यह OH ग्रूप लगा हुआ है तो ऐसे हम Topics पढ़ेंगे इसमें जो की Alcohols, Phenols इनको कहते हैं Ethers में ग्रूप हमारा थोड़ा Change हो जाता है वो बाद की बात है पर हम अपना Topic सुरू करते है Students Let us start Alcohols and Phenols The compound obtained by replacing one hydrogen from aliphatic hydrocarbons by hydroxyl group are alcohols whereas those obtained by replacing hydrogen from aromatic hydrocarbons are Phenols देखिए किस तरह से Aromatic hydrocarbon मतलब यह This is Ethene और यहां पे यहां बाड़ा H जो है इसको हम replace करेंगे OH के साथ तो यह alcohol बन गया उसी तरह से हमारी benzene ring होता है ऐसे benzene ring इस benzene ring को हम इस तरह से लिखते हैं ध्यान से देखना 6 carbon alternate double bond हर एक carbon के पास एक hydrogen atom एक hydrogen atom यहां से हम एक hydrogen को हटा दिया और यहां पे हमने OH group लगा दिया तो उनको बोलेंगे हम phenol क्या बोलेंगे यहां पे OH group लग गया अब देखते हैं किस तरह से RH R means यह CH3 CH2 जैसा methane में था this is known as R इसको हम R बोलेंगे तो RH अब देखिए यह minus H इसका H हटा दिया तो हमारे पास ROH alcohol बन गया और अगर इसमें से OH प्लस किया H हटाया तो ROH और अगर इसमें OH हटा दें H कर दें तो फिर हमारे पास hydrocarbon बन जाएगा उसी तरह से this is benzene इसमें से H हटा दिया और OH लगा दिया तो हमारे पास alcohol बनेगा वो बन जाएगा phenol sorry alcohol नहीं यह phenol बनेगा तो यह basic है कि how alcohols are prepared देखिए classification of alcohols and phenols alcohols are the compound containing hydroxyl group OH hydroxyl group होता है OH attached to alkyl group अब what is alkyl group alkane से alkane से जो group H निकल के जो group बनेगा वो alkyl group होता है कैसे देखिए यह हमारे पास alkane है CH3 CH3 इसका नाम ethane है अब ethane में से अगर हम एक hydrogen निकाल दें और यह valency रह गई तो इस group को हम alkyl group बोलेंगे और particularly यहां पे यह group हो जाएगा ethyl group ओके तो हम classification इस तरह से पढ़ेंगे hydroxy derivative of hydrocarbons क्या होते हैं alcohol these are hydroxy derivative of hydrocarbons aliphatic alcohols यह दखिए methyl alcohol CH3 OH methane से 1 H हटा करके methyl alcohol बन गया ethyl alcohol जो अभी हमने example देखा CH3 CH2 OH CH3 ethane का 1 H हटा के OH लगा दिया है तो यह हमारे पास ethyl alcohol और इसी तरह से propyl alcohol तब हम इनको क्या बोलते हैं hydroxy derivative यहां पे भी OH लगा यहां पे भी H लगा इनको हम aliphatic alcohols भी कहते हैं next है classification of alcohols and phenols phenols are hydroxyl derivative of aromatic hydrocarbon in which hydroxyl group OH attached to the carbon atom of the aromatic ring हमारे पास जो aromatic ring होता है उस ring से यह हमारे पास aromatic ring है इस में से यहां बाड़ा कहीं बाड़ा भी एक hydrogen हटा दें यह यह बैंजीन रिंग है दोवारा से इसका काम करते हैं alternate double bond लगाएंगे हम देखिए carbon यहां पे तीन bond हुए तो एक hydrogen होगा हर जगा एक hydrogen होगा यहां पे भी hydrogen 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 एक hydrogen को हम अटा देंगे तो हमारे पास इस तरह से balance ही बन जाएगी बाकी जगा hydrogen होगा यहां पे OH group इनको हम phenols कहते हैं क्या बोलते हैं इनको phenols यह देखिए पहला phenol it is known as phenol next है एक और hydrogen OH के दूसरा जो carbon है वहां से हटा दिया this is two bromophenol अब देखिए इसकी numbering हम करेंगे एक नमबर यहां पे दो दो नमबर पे ब्रोमो ब्रोमीन ब्रोमाईडायन लगा हुआ है तो इसको बोलेंगे ब्रोमो फिनोल और साथ में क्या लिखा हुआ है और थो ब्रोमो फिनोल यह common name है तो यह पहला position होती है it is ortho यह वाली भी ortho यह दोनों positions meta होती है और यह last वाली इसके opposite वाली position पैरा होती है तो यहां पे ब्रोमीन दूसरे नमबर पे है ortho position पे है तो इसका नाम हो गया ortho bromophenol next है हमारा यह देखिए अब OH ग्रूप के वाले carbon को एक नमबर देंगे तो इस वाले ग्रूप को दूसरा नमबर तो दूसरे नमबर पे हमारे पास methyl group है तो क्या नाम दे दिया हो गया इसका two methyl phenol या ortho methyl phenol या इसको हम बोल देंगे ortho krisol इसका common name ortho krisol है अब देखिए यहां पे पहरा position पे OH ग्रूप लगा हुआ है अब देखिए ना हम इसको एक नमबर दे सकते हैं ना इसको एक नमबर दे सकते हैं तो हम इसका दूसरा नाम लिखते हैं one four benzene diol benzene का पूरा नाम इसको नमबर दे दिया हमने एक तो यह दो यह तीन यह चार तो एक नमबर पे OH ग्रूप है चार नमबर पे OH ग्रूप है दो OH ग्रूप है तो डाई लग गया OH के लिए Ol लगता है तो Diol तो इसका नाम क्या हो गया 1,4 Benzene Diol इसका हम बाद में भी करेंगे लेकिन अभी हमारी मोटी मोटी एक Classification है इसको Hydroquinone भी बोलते है या क्यूनोल भी इसका नाम है Similarly इसमें तीन OH ग्रूप लगे हुए हैं इसका नाम हो जाएगा 1,2,3 Benzene Triol और दूसरा नाम हो जाएगा Pyrogalol तो यह हमारी Classification है Alcohols और Phenols में Phenol की है Next फिर Nomenclature अब देखो Nomenclature हमारे पास दो तरह का होता है पहले तो Nomenclature में हम देखते हैं Monohydric Alcohols और इनके Common Names पहले Methyl Alcohol CH3 OH एक OH ग्रूप लगा हुआ है Isopropyl Alcohol इसमें भी एक OH Monohydric है तो एक ही इनके Common Names Isopropyl Alcohol इसमें OH ग्रूप लगा हुआ है लेकिन बीच वाले कार्बन पे तीसरा है Tertiary Butyl Alcohol एक ही OH ग्रूप लगा हुआ है लेकिन जिस कार्बन से OH ग्रूप लगा हुआ है वो कार्बन अन्या तीन मिथाईल ग्रूप के साथ या तीन अलकाईल ग्रूप के साथ अटेच्ड है तो ये Common Name इस तरह से हमारे पास Common होता है आइसो और टर्श्री देखर के कार्बिनोल सिस्टम कार्बिनोल सिस्टम में Similaristic Mental Group का नाम ही क्या होता है कार्बिनोल एथाईल अलकोहल जो है मिथाईल हम इसको बोलेंगे और ये बहारा ग्रूप कार्बिनोल हो जाएगा तो क्या नाम हो गया इसका methyl carbenol similarly dimethyl carbenol ये देखिए दो methyl group है और ये carbenol group third है फिर हमारा trimethyl carbenol ये देखिए trimethyl carbenol तो ये हमारे normal clature system है monohydric alcohols में common name इसके ये हो गए और carbenol system में इनके ये नाम हो गए next nomenclature में ही ये देखिए ithyl alcohol ithyl alcohol इसका नाम ये monohydric है glycol ये dihydric है अब देखिए इसकी structure किस तरह से है dihydric का structure किस तरह से है दो कार्बन है एक कार्बन दूसरा कार्बन दो h group लगे हुए है एक उपर को एक नीचे को और oh group यहाँ पे एक oh यहाँ पे दूसरा h तो यह क्या हो गया dihydric दो oh group लगे हुए है इसमें तो इसका नाम है glycol क्या नाम है glycol next है हमारा यह dihydric है third glycerol अब glycerol में देखिए तीन कार्बन है और तीन कार्बन पे अलग अलग कार्बन पे oh group लगा हुए है तो इसका जो common name है हमारा it is glycerol यह trihydric है तो पहला ethyl alcohol हो गया monohydric gly alcohol हो गया dihydric glycerol हो गया trihydric और उसके बाद alditol यह देखिए alditol इसको congested करके लिखा हुआ है देखिए कितने कार्बन है 4 तो यहां कार्बन है 5 और 6 एक कार्बन दूसरा कार्बन तीसरा चौ्था पाँचुआ छे कार्बन हो गया हरे एक कार्बन पे O.H. हरे कार्बन पे O.H. हम एक ही तरफ को लगा देते हैं कई बार ये उपर-nीचे भी होसकते हैं प्रन्तु हम यहां पे एक ही तरफ को लगाएंगे, H, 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 और यहां पे H, तो यह हो गया LDTOL, मोनो आइडरिक कितने ग्रूप हो गया, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, छे कार्बन के उपर OH ग्रूप हो गया, तो इसका नाम क्या हो गया, LDTOL, और यह LDTOL, पॉलि हाइडरिक है, नेक्स्ट चलते हैं हम, हमारा, बेस आफ ग्लासिफिकेशन, हमारा बेस आफ ग्लासिफिकेशन है, डिपैंड, हाइड़ाजेशन ओफ कार्बन एटम कंटेनिंग OH ग्रूप, और यह दो तरह से, एक कार्बन जब SP3 हाइब्रिड होगा, और दूसरा जब कार्बन SP2 हाइब्रिड होगा, तो फर्स्ट कलासिफिकेशन है, कंपाउड कंटेनिंग कार्बन हैबिंग CSP3 हाइब्रिड कार्बन, जिसके साथ OH बॉंड होगा, और compound containing SP2 hybrid carbon जिसके साथ OH bond होगा अब देखिए कैसे carbon अगर इसके 3 sigma bond किसी के साथ भी है sigma bonds तो इसका मतलब ये SP3 hybrid होगा और ये ये वाली classification और यहाँ पे अगर carbon जिसके साथ OH group लगा हुआ है उसका double bond किसी के साथ भी है तो क्या होगा वो SP2 hybrid होगा तो ऐसे alcohol जिन में carbon जो है SP2 hybrid carbon के साथ लगा है और यहाँ पे जिसका SP3 hybrid carbon के साथ attached है तो ये दो हमारे पास classification के base है next चलते हैं hybridization of carbon containing OH group में पहला compound containing carbon भीचिज SP3 hybrid OH bond अब ये अलकाइलिक alcohols अलकाइलिक alcohols को हम देखते हैं पहले समझते हैं कि अलकाइलिक alcohols क्या होते हैं हमारा carbon है OH group लगा हुआ है लेकिन इसके साथ या तो ह हो या फिर अलकाइल ग्रूप हो अलकाइल ग्रूप हो तो हम इनको अलकाइलिक alcohols कहते हैं अब इनकी भी classification है आगे और दूसरा आएगा हमारे पास अलकाइलिक alcohols क्या है ये carbon है जिसके साथ OH ग्रूप लगा हुआ है ये फर्दर एक ऐसे carbon के साथ जुड़ा हुआ होगा जो की अलकाइलिक हो है जो की ग्रूप अलकाइलिक है अब दो तो बॉंड इसके हो गए एक बॉंड तो अलकाइलिक की साथ हो गए यहां H भी उसकता है यहां H भी उसकता है इनको हम अलकाइलिक बोलेंगे यह दूसरी classification हो गई यानि की SP carbon तो SP3 होगा लेकिन फर्दर एक SP2 hybrid carbon के साथ यह attached होगा और एक तिसरी तरह की आएंगे बेंजाइलिक बेंजाइलिक अलकोहल जाएंगे अभी हम पढ़ेंगे आगे बेंजाइलिक अलकोहल का मतलब है कि एक इस तरह से बेंजाइल ग्रूप लगा होगा या दैसे यह कारबन है ओएच ग्रूप लग गया यहां पे बेंजीन रिंग लग गया और यहां पे आर यहां पे आर भी हो सकता है यहां पे एच यहां पे एच भी हो सकता है इन अलकोहल को बोलेंगे हम बेंजाइलिक अलकोहल तो हमारे पास तीन तरह के alcohols जिन में carbon जो की जो hybridization state है वो sp3 होगी क्यों यहाँ पे भी इसकी sp3 है तीन तरह के होंगे alkylic अगला alylic और तीसरा bengylic तो हम इस तरह के alcohols को यहाँ पे study करेंगे यह तीन तरह के होते हैं बई primary alcohols secondary alcohols and tertiary alcohols primary alcohol होते हैं 1 degree लिखते हैं इनको secondary को 2 degree लिखते हैं tertiary को 3 degree लिखते हैं अब इनको हम समझने से पहले इनका देख लेते हैं पहले भीच हैब one और non alkyl group on the carbon bonded to OH और दूसरा भीच हैब two alkyl group on the carbon bonded to OH ग्रूप दो carbon होंगे और भीच हैब three alkyl group on the carbon bonded to OH ग्रूप अब देखिए हम primary alcohols क्या होंगे जैसे ये carbon है OH ग्रूप है तो या तो इसके पास कोई भी R ग्रूप नहीं है या इसके पास एक R ग्रूप होगा OH जैसे इस R ग्रूप की जगा हम CH3 ग्रूप लेते हैं तो ये दोनो primary alcohols है इस carbon को बोलेंगे हम 1 degree ये carbon भी 1 degree और इस तरह के alcohols को बोलेंगे हम primary alcohols अब secondary alcohol में देखिए ये carbon है जिसके साथ OH ग्रूप लगा हुआ है एक R, दो R और एक H ये हो गया 2 degree alcohol को है क्यों क्योंकि ये दो R ग्रूप यानि की R की जगा हम लोग methyl group भी ले सकते हैं ऐसे देखिए यहाँ पे CH3 यहाँ पे भी CH3 और H तो ये ये carbon क्योंकि दो तो एलकाइल ग्रूप के साथ जूड़ा हुआ है इसको टू डिग्री बोलेंगे और सिमिलरली टर्शरी में क्या होगा तो टर्शरी अलकोहल टू ġिग्री कार्वन के साथ एच होगा तो सक्यंडरी अलकोहल और वन डिग्री कार्वन के साथ होगा तो प्राइमरी अल्कोहल और प्राइमरी अल्कोहल में हमने यह देखा कि भीच हैव वन और नन अलकाइल ग्रूप ऑन दा कार्बन बॉन्डी टू ओ एच ग्रूप और भीच हैव टू अलकाइल ग्रूप अन दा कार्बन बॉन्डी टू ओ एच ग्रूप और भीच हैव थ्री का ग्रूप ऑन दा कार्बन बॉन्डेट टू ओएच ग्रूप टर्श्री अल्कोहल हो गए similarly अल्इलिक अल्कोहल अब इन में ज़्यादा इलाबोरेट करने की हमें ज़्यादा जरूरत नहीं पड़ेगी प्राइमरी अल्कोहल ये भी स्केंडरी होते हैं और टर्श्री इस तरह से क्लासिफाई करते हम यहाँ पे भी इनको और इन में प्राइमरी अल्कोहल में भीच है वन अलकाइल ग्रूप ऑन दा कार्बन बॉन्डिड टू ओ एच ग्रूप वन अलाइल ग्रूप अब देखिए वन अलाइल ग्रूप कैसा होगा? CH2 double bond CH single bond COH एक अलाइल ग्रूप होगा बाकी कुछ नहीं होगा तो ये हो गया प्राइमरी अल्कोहल और स्केंडरी अल्कोहल में क्या होगा? बीच है व एक तो अलाइल ग्रूप होगा और एक अलकाइल ग्रूप आ जाएगा यह हो गया स्केंडरी क्यूंकि यह कार्बन स्केंडरी हो गया यहां पर टू डिग्री हो गया यहां पर यह वन डिग्री ही है और तरंस्री एल्कोहल में ये जो कार्बन है ये दो एलकायल ग्रूप के साथ और जुडा हुआ होगा तो ये थी डिग्री हो गया यहांपे ए एक एलाइल ग्रूप है यह भी एलाइल ग्रूप है यानि कि alcohol वही है सिर्फ क्या change हुआ आर की जगा अलाइल ग्रूप ने ले ली अलकाइल ग्रूप की जगा एक एक अलाइल ग्रूप ने ले ली तो इस तरह के alcohols को हम अलाइलिक alcohols कहते है तो यह है primary alcohols which have one allyle group on the carbon bonded 2H group और secondary alcohol में which have one allyle and two alcohol group on the carbon bonded 2H group और tertiary alcohol में which have one allyle and two alcohol group on the carbon bonded 2OH group तो यह यह अलाइलिक अल्कोहल हुए हमारे नेक्स्ट है कंपाउंड कंटेनिंग SP3 हिड़ो में बैंजाइलिक अल्कोहल भी तीन तरह के होते हैं कार्बन उन में वैसा ही होगा प्राइमरी में भीच है वन बैंजाइल ग्रूप ऑन दा कार्बन बॉन्डी टू ओ एच ग्रूप अब इनको हम देख लेते हैं किस तरह के इनके एग्जेंपल्स होंगे जैसी ये कार्बन है ये कार्बन है यहाँ पे ओ एच ग्रूप एक बैंजाइल ग्रूप लगा हुआ होगा तो बैंजाइल ग्रूप कैसे होता है बैंजीन का ये यहाँ पे इधर एच होगा इधर एच होगा तो ये प्राइमरी बैंजाइली के अल्कोहल होगा secondary benzylic alcohol कैसे होगा देखिए ध्यान से यह benzyl group है लेकिन यहाँ पे R लगा हुआ होगा और OH तो यह 2 degree alcohol हुआ बेंजाइलिक alcohol और tertiary में benzyne ring एक ही होगा लेकिन दोनों तरफ को R group यह methyl group लगे होगे तो यह 1 degree हो गया यह 2 degree यह 3 degree benzylic alcohol ओके तो यह हमारे पास 1 degree 2 degree और 3 degree alcohol है तो यह benzylic alcohol भी हो गया next चलेंगे हम hybridization of carbon atom containing OH group और यह carbon होगा हमारे पास sp2 hybrid bond जिसमें होगा और यह दो तरह के होते हैं एक विनाइलिक alcohol और एक phenols अब देखिए विनाइलिक alcohol में जो carbon होगा it is doubly bonded यह देखिए अब यहाँ पर इस carbon की जो hybridization है वो क्या है sp2 तो बिनाइल ग्रूप इसको बिनाइल ग्रूप बोलते हैं तो यह बिनाइलिक ग्रूप हो गया और फिनाइलिक ग्रूप क्या हुआ देखिए पिछे हमने बैंजाइलिक पड़ा अभी यह फिनाइल यहाँ से H हटके OH लग ग्या है अब इस carbon को देखेंगे यह two इस carbon को यह sp2 hybrid है यह carbon double bond carbon single bond carbon double bond carbon single bond carbon double bond carbon single bond carbon अब H है यहाँ से H हटके OH लग ग्या अब देखिए यह sp2 हुआ ना क्योंकि double bonded carbon है लेकिन यह benzene ring है तो यह phenol हो गया यानि कि sp2 hybrid orbit यहाँ पे हैं तो यह benyle group benyle group को हम लिख लेंगे ऐसे CH2 double bond CH एक balance इस बिनाइल ग्रूप और यहाँ पे अगर OH लग गया तो उसको बोलेंगे हम benyleic alcohol और यहाँ पे अगर benzene ring में से एक H हटा करके OH लगा दिया तो उनको बोलेंगे हम phenols और यहाँ पे यह वाड़ा carbon sp2 होगा यहाँ पे यह भी sp2 होगा तो यह हमारी classification हो गई इनकी तो यह है benyleic alcohol में these contain OH group attached to carbon atom of a carbon carbon double bond और phenols में क्या है कि these contain OH group attached to a carbon atom of a benzene ring एक benzene ring के carbon atom के साथ attached होगा next इनका IUPAC nomenclature आपने प्लस बन में पढ़ा है लेकिन हम थोड़ा सा करेंगे alkane का E हम हटा देंगे और OL लगा देंगे alkane का E हटा देंगे और OL लगा देंगे जैसे यह है तो यह देखिए ethene से E हटाया और OL लगा दिया तो क्या बन गया ethene minus E plus OL ethenol similarly glycerol जो हमारे पास पहले हमने पढ़ा common name में अब देखिए इसमें 3 carbon है तो प्रोप अब इनको हमने numbering कर दी एक number पे भी OH ग्रूप है दो पे भी OH तीन पे भी OH ग्रूप है तो 1,2,3 triol 3 OH है तो triol तो इस तरह से हम 1,2,3 अगर 2 OH होंगे तो diol 3 होंगे तो triol और जैसे normal amyl alcohol हमने ये पढ़ा तो देखिए इसमें क्या है OH ग्रूप है तो pent-1-ol pentane 1,2,3,4,5,5,5,5,5 पांच carbon है और पहले ही carbon पे OH ग्रूप लगा हुआ है तो pent-1-ol इसका नाम हो गया इसको normal amyl alcohol भी हम कहते हैं तो इस तरह से हम इनके nomenclature यानि की इनका नमानकरन करते हैं हम लोग IUPAC system में और ये कुछ इनकी list है जैसे पहला methyl alcohol है इसको methanol बोलते हैं हम दूसरा है normal profile alcohol जिसको हम propane 1-ol क्यूंकि पहले carbon पे ही OH ग्रूप लगा हुआ है और तीसरा isopropyl alcohol propane 2-ol normal butyl alcohol butane 1-ol अगला है secondary butyl alcohol butane 2-ol अगला है isobutyl alcohol methyl 2-methyl propane 1-ol अगला है tertiary butyl alcohol 2-methyl propane 2-ol दो नमबर पे methyl group है और दो नमबर पे ही OH है तो 2-methyl propane 2-ol हो गया अगला है grislor propane 1-2-3 triol तो ये IUPAC system है हमारे और ये कुछ और है ये bond line diagrams है अगर double bond triple bond अगर बीच में आ जाए तो हम किस तरह से इनके नाम लिखते हैं IUPAC name लिखते हैं तो अगर double bond आ जाए तो हम EN लगा देते हैं infix और अगर triple bond आ जाए तो YN हम suffix लगा देते हैं the hydroxyl group is also sown by suffix OL the number of the chain to give OH the lower number OH जिस carbon के साथ है उसको हम सबसे कम number देंगे जैसे यह यहाँ पे bond line diagram में OH जहाँ लगा हुआ है उस carbon को हमने एक दे दिया दूसरे नमबर पे तीसरे नमबर पे double bound है और total 6 carbon है तो यहाँ पे हमने लिख दिया hex 3 in 1 old और दूसरी जगा भी यहाँ पे देखेंगे आप यह number 1 carbon number 2 carbon number 3 carbon number 4 carbon number 5 carbon और number 6 carbon 6 carbon है तो हमने hex लगा दिया 5 पे YN है तो 5 पहले या बाद में लगा दो कोई अंतर नहीं पड़ता 5 hex YN hexine 1 old यहाँ पे मैं इसको change कर लूँ यहाँ पे इसका नाम होगा H E X Y N 1 old यह NY थोड़ा सा आगे बीचे हो गया 5 hexi hexine 1 old YN hexine 5 नंबर पे है तो 5 यहाँ हमने पहले लिख दिया 5 hexine 1 old तो यह इसके bond line diagram के हिसाब से इसका नाम दोनों का हो गया next हम चलेंगे इसका दूसरा ना यह भी हो सकता है hex hex 5 YN 1 old इस तरह से भी हो सकता है next चलेंगे हम नॉमिन क्लेचर में ही यह तो हमने कर लिया यह देखिए यह aromatic alcohols हैं हमारे पास cyclohexane 1,2 diol देखिए इसका नंबर एक दो cyclic compound है तो इसको हम cyclohexane 1,2 diol अब यह 1,2,3,4,4 इसमें carbon है तो trans ultra है trans cyclobute 1,3 diol अगर cis होता तो यह जिस तरह से यह black किया हुआ है यह भी black होता यह देखिए यह hexane की तरह है cyclohexanol इसका नाम भी cyclohexanol है अब देखिए यहां पे OH ग्रूप को एक दे दिया दो दे दिया तीन, चार चार नंबर पे nitro है तो 4 nitro और यह group total phenol है तो इसका नाम हो गया 4 nitro phenol अब यह bond line diagram है एक carbon, दो carbon, तीन carbon तीन carbon है तो prop इसको 1, 2, 3 नाम दे दिये तो 2 के ऊपर 1, 2, 3 2 के ऊपर double bond है तो prop 2 in 1 oil और यह देखिए cyclopropanol यानि कि एक carbon, दो carbon, तीन carbon है और एक OH group लगा हुआ है तो इसका नाम हो गया cyclopropanol तो यह हमारे पास cyclic compounds के nomenclature है और यह एक और compounds हैं हमारे पास 3, 4 dimethyl 3 और 4 के ऊपर OH group से हम सुरू करेंगे 3 और 4 के ऊपर 1, 2, 3 के ऊपर CH3, 4 के ऊपर भी CH3 तो 3, 4 dimethyl फिनोल नाम हो गया और यहाँ पर CLCH3 2 chloro 1 methyl 4 nitrobenzene यह nomenclature alcohol से अलग है लेकिन आप इसको भी देख सकते हैं यहाँ पर benzene लेंगे क्योंकि एक ग्रूप, दूसरा ग्रूप, तीसरा ग्रूप तो यह हो जाएगा 2 chloro 1 methyl, methyl group को 1 1 methyl 2 chloro 4 nitrobenzene यह out of bay है लेकिन इसको भी आप यहाँ पर इसका नomenclature भी आप कर सकते हैं वहाँ यहाँ अपिर हमारा EISOMERYSних in alcohol EISOMERYS povo यहाँ है EISOMERYSों 0 ALKOHALS ALKOHALS 40 आपすनुP districts singularisom 1 is Chain isomorphism 2 isomorphism POSITIONAL ISOMERYSM third functional isomerism and fourth optical isomerism ये चार तरह का isomerism हम alcohols में study करते हैं ये करके करेंगे chain isomerism में what is isomerism first of all isomerism is the phenomena in which having the same molecular formula but different structural formula are known as isomers and the phenomena is known as isomerism और chain isomerism में alcohols containing more than four carbon atoms exhibit chain isomerism in which the alcohol differ in their chain structure जैसे हम example लेके यहां करेंगे ये हमारे पास CH3 CH2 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 OH ब्यूटेन वन ओल क्या नाम है ये ब्यूट वन ओल ब्यूटेन वन ओल दुबारा लिख लेते हैं ये कार्बन ब्यूटेन वन ओल और इसका चेन आइसोमर होगा CH3 CH CH2 OH और ये CH3 तो ये देखिएए CHAIN में DIFFERENSE हागया इस तरह के आइसोमर्ग को हम चेन आइसोमर्ग कहते हैं ओके तो ये CHAIN देखो विूटेन वन ओल ये होगया टू मिथाइल दो नंबर पे मिथाइल प्रोपेन वन ओल ये नाम हो गया इसका तो इस टू आर चेन आइसोमर्ग आफ इज अदर है पोजीशन आइसोमेरिजम दा अल्कोहल्स कंटेनिंग थ्री और मोर कार्बन अटम एग्जीविट पोजीशन आइसोमेरिजम इन भीच आइसोमेर्ज डिफर इन दा पोजीशन आफ हाइड्रोक्सल ग्रूप यह देखिए तीन हमारे पास कार्बन चेन वाड़ा अल्कोहल होंगा यह हो गया प्रोपेन वन ओल और यह है च्छ थ्री च्छ यह ओ एच यह हो गया प्रोपेन टू ओल ओएच की पोजीशन डिफर है तो यह दोनों पोजीशनल आइसोमेर्ज हो गया या पोजीशन आइसोमेर्ज हो गया क्योंकि ओएच की पोजीशन डिफर हो गई तो यह हमारा था second positional आइसोमेर्ज next है हमारा functional आइसोमेरिज मोनोहाइडरिक अल्कोहल्ट कंटेनिंग two or more carbon atoms exhibit functional आइसोमेरिज म in which isomers differ in the functional group यहाँ पे जो difference होगा वो functional group में होगा जैसे यह देख लीजिए 3CH3CH2OH this is ethanol, क्या नाम है इसका? ethanol और यही CH3OCH3 यह क्या हो गया? methoxy methane, यह group ही अलग हो गया functional group ही अलग हो गया इसलिए इनको हम functional isomers बोलते हैं methoxy methane यह दोनों functional isomers हैं of each other one is ethanol and methoxy methane next आएगा फिर हमारा fourth is optical isomerism monohydric alcohols containing chiral carbon atoms exhibit optical isomerism chiral carbon होना चीए हमारे पास chiral carbon is the carbon containing four different group containing four different group यानि कि ऐसा carbon जिसके पास चार अलग अलग ग्रूप होंगे तो इसको हम star से दिखा देते हैं is chiral carbon अब यह optical जो है mirror image होगा दूसरे का तो यह OH इदर को यह OH इदर को एक दूसरे के तो इस चार तरह का isomerism alcohols में होता है चार तरह का चार तरह का optical isomerism हमने पढ़ा chain isomerism, positional isomerism, functional isomerism and optical isomerism next topic है हमारा structure of the compound containing OH group यह हमारे पास alcohol है इसको ethyl alcohol कहते हैं हम इसमें देखिए जो OH group है वो sp3 hybrid carbon के साथ attached होता है यानि कि हमारे पास यह जो carbon है this carbon it is attached to OH group अब यह carbon है sp3 और यह आगे तीन किसी भी group के साथ attach हो सकता है h हो गया r भी हो सकता है और यह कैसे structure इसका कैसे होता है जैसे मालो यह carbon है which is sp3 तो यह इस तरह का एक orbital इतल इसका यह दूसरा orbital यह तीसरा orbital अब यह यहां पर यह orbital sigma bond बनाएंगे यानि कि hydrogen के साथ तो एक एक electron यह sigma bond बनेगा यहां पर भी sigma यहां पर भी sigma यह sp3 orbital है यह भी sp3 है यह भी sp3 है यह भी sp3 है यह भी sp3 है यह oxygen का है और oxygen के पास हमारे पास दो lone pair होते हैं दो electron उसमें और एक orbital के साथ H लगा हुआ होता है यहां पर भी H है तो हमारे पास जो structure बनता है वो जो alcoholic group बाले compounds है उनका इस तरह से बनता है इसको हम देखेंगे यह carbon है हमारा carbon यह H या R कुछ भी हो और यहां पर oxygen और यहां पर H यह जो bond length है 142 picometer और यह 96 picometer होती है और यह carbon हमारे पास SP3 hybrid bond मत समझ लेना यह SP3 hybrid carbon होता है तो यह हमारे पास इस structure के bond parameters हो गए हम इस तरह से भी लिख सकते हैं कि CO H यह bond है it is equal to 109.8 degree और जो C और O की bond length है it is 142 picometer यह हमारे पास इसके parameters हो गए यह अब हमारे पास दूसरा एक case आता है उस case में हमारे पास suppose करो यह बड़ा phenol है cdc बात phenol है तो phenol में जो bond length है और जो bond parameters इसके होते हैं वो इस तरह से है यह double bond लगा लेते हैं हम बीच से हटा करके क्यों क्योंकि इसमें हमारे पास alternate double bonds होते हैं यहां पे वो loan pairs दो बैसे ही तो यह जो bond है यह 109 degree हो जाता है और यहां पे जो c bond o की जो bond length है it is 136 picometer यह bond length हमारे पास यहां पे इतनी होती है ओके और जो c o h bond है यहां पे 109 degree का होता है ओके नेक्स्ट करते हैं बात हम डाइपोल मोमेंट की तो हमारे पास डाइपोल मोमेंट दोनों cases में हम देखेंगे यह हमारे पास h3 c o h positive डाइपोल में यहां डेल्टा पॉजिटिव यहां पे डेल्टा नेगिटिव और यहां प positive तो हमारे पास जो डाइपोल मोमेंट आ जाती है 1.71 device का unit होता है तो यह आ जाती है और दूसरा case अगर हम देखें तो हमारे पास यह oxygen और यह h और यह benzene ring हमारे पास होता है benzene ring में यहां पे डेल्टा पॉजिटिव डेल्टा नेगिटिव और यहां पे डेल्टा रहती है 1.54 डिवाई यह कम क्यूं होती है because यहां पे benzene के पास electron cloud है electron cloud पे जो electron density है वो oxygen पे ज्यादा रहती है उतनी ज्यादा नहीं रहती इसलिए यहां पे जो हमारे पास इसका डाइपोल मुमेंट है 1.54 डिवाई हो जाता है और यह हम यहां पे देख सकते हैं कि जो CO bond phenol में है it is less polar due to electron withdrawing effect बेंजीन का जो effect होता है वो electron withdrawing होता है on the other hand यहां पे इसका electron donating होता है इसलिए जो polarity है यहां पे in case of aliphatic alcohols वो जो हमारा यह डाइपोल मुमेंट है वो जादा होता है तो यह हमारे पास आज के topic का last यह था concept था हमने इसका structure पढ़ा आपको ढंग से और अच्छे ढंग से इसको आतमसाद करना है पढ़ना है इसी के साथ lecture बंद करते हैं thank you and have a nice day